नेटफ्लिक्स की ओरिजिनल फिल्म sector 36 ने तो कईयों का होश उड़ा दिया है। ये फिल्म रियल लाइफ इंसिडेंट से बेस्ड है और इनमें दिखाए गए कई किरदार भी रियल लाइफ पर्सन से प्रेरित हैं। इस वीडियो में हम बात करते हैं इस फिल्म के लीड कैरेक्टर vikrant massey, जिन्होंने prem singh का किरदार निभाया है। इस फिल्म में हम देखते हैं कि कैसे वो छोटे बच्चों और औरतों का किडनैप करते हैं और उनका रेप करके हत्या कर देते हैं। prem singh का कैरेक्टर इतना डिस्टर्बिंग है कि कोई सोच भी नहीं सकता कि इस तरह का भी कोई इंसान हो सकता है। लेकिन vikrant massey का कैरेक्टर prem singh एक real life person Surinder Koli से प्रेरित है। सुरेंद्र कोली को 2006 में नोएडा के sector 31 के बंगलो डी फाइव से गिरफ्तार किया गया था। उस पे आरोप था कि उसने करीब 22 बच्चों की किडनैप करने के बाद हत्या कर दी थी। काफी सारी मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सुरेंद्र ऑर्गन ट्रैफिकिंग में भी इन्वॉल्व था। अब बात करते हैं सुरेंद्र कोली अब आखिर कहाँ है, तो आपको ये जानकर काफी आश्चर्य होगा कि इस हीनियस क्राइम के बाद भी सुरेंद्र कोली को इलाहाबाद हाई कोर्ट के तरफ से कोई सबूत ना होने के कारण बेल मिल गई और 2023 में जाकर वो रिलीज हो गया। हालांकि सीबीआई ने जुलाई 2024 में सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन डाला है कि वो इलाहाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले को रिव्यू करें। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में सुरेंद्र कोली को नोटिस भी भेजा है, लेकिन अभी तक उस पर आगे कोई अपडेट नहीं है। अब बात करते हैं इस फिल्म में दूसरे कैरेक्टर बस्सी सिंह के बारे में। तो इस फिल्म में prem singh बस्सी के घर नौकर का काम करता था और अगर हम इसे रियल लाइफ से कनेक्ट करें तो बस्सी का character real life person Moninder Singh Pandher से इंस्पायर्ड है। जब कोली को अरेस्ट किया गया था तो उसके साथ साथ मोनिंदर को भी गिरफ्तार किया गया था, लेकिन आखिरकार इसके भी खिलाफ कोई सबूत ना होने के कारण इसे भी छोड़ दिया गया। तो ये था फिल्म के real versus reel life characters. अब अगर फिल्म में vikrant massey की एक्टिंग की बात करें तो उन्होंने इस फिल्म में बहुत खूब परफॉर्मेंस दी है और ओवरऑल एक्सप्रेशंस और वे ऑफ डिलीवरी बिल्कुल रियल लाइफ इफेक्ट क्रिएट करता है, जिससे व्यूअर्स काफी इंगेजिंग महसूस करते हैं। फिल्म में कई जगह vikrant massey का किरदार आपको डरावना भी लगेगा, जिससे पता चलता है कि एज एन एक्टर वो कितने अच्छे तरीके से इस कैरेक्टर का रोल प्ले किए हैं। उनके इस शानदार एक्टिंग के लिए मैं ये फिल्म आपको ज़रूर रिकमेंड करूंगा। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इस फिल्म के बाकी कैरेक्टर्स के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर विजिट करें।